उत्तपरदेश के जन्पतबल ग्राम पूर्तुलसी पूर्त तहसील के अंत्रगित ग्राम सबाब बेली कला के कोटेदार की ब्रस्ट्राचार की कहानी ग्रामबासी की जुवानी स्याम बिहारी यादब कोटेदार के दुवरा महलाओं के साथ अभध्र भासा का प्रियोग करता है कोटेदार इसी ग्राम सबा का एक पूर्व गधा गोवा में रहने वाली महलाओं ने बताया कि कोटेदार अंगूठा लगवाने के बाद कहने लगा हमारे यहां साधी है आप लोगों को हम दो-दो महीने, तीन-तीन महीने बाद रासन उपलब्द कर देंगे शादी का बहाना देकर हम लोगों से अंगूठे का निशान भी लगवा लिया जब चौथी बार अंगूठे का निसान लगवाया, उन्होंने बताया कि कल आकर गल्ला ले जाईएगा जब हम सभी महलाएं रासन लेने के लिए उनके यहां गए तो अभद्रभाशाओं का प्रयोग करते हुए कहा कि हम एक भी दान कुछ नहीं देंगे, एक भी दाना नहीं देंगे जब महलाओं ने इसका विरोध किया, बड़ी दबंगई के साथ अब अभद्रभाशाओं का प्रयोग करते हुए दुकान से महलाओं को भगाया और महलाओं ने यह भी बताया कि उनसे कहा, ना दिया है ना देंगे, जो कारवाई करना है जाकर करवा दो हमारे विभाग वाले हमें अच्छी तरीके से पहच्चानते हैं और जानते हैं और हम उनका सम्मान करते हैं, कोई मेरे खिलाब कुछ नहीं कारवाई कर सकता अब ऐसे मैं देखा जो आए तो प्रधानमंत्री जी की गारंटी योजनाओं पर फिर रहा पानी, अब देखना यह है, ऐसे कोटेदार के खिलाब जिम्मेदार अधिकारी क्या एक्सल लेते हैं क्या नम शकुन तला नम है आपका, कहा रहती है आप गदाखवा में गराम सभा क्या है बेली कला अच्छा कितनी बार आप लोग गई हैं आप लोगों ने अपने ग्राम परदान से कहा कभी परदान में क्या कहा अचा परदान अचा परदान जब जानन है हम लोग कोटान में दखागे लिए जोनों साथ में पीसे खाते हैं वो उससे पैसा ले लिया परदान कोटेदार से अचा और दूनों साथ में पीते खाते हैं ग्राम परदान तोनों है राम सभा राम सभा यादो अचा दोनों यादों मिलकर इस ग्राम सभा की जनता को बहुत ही जादा दिक्कतों का सामना करना पड़ता है और कोई प्रसासन का व्यक्ति सुनने को तयार नहीं आईए कई व्यक्तियों से जानकाई लिजाए देख दिखा सकते हैं कि कितनी भीड़े लगी हुई है तारे ग्राम सभा के वासी यह अपना दर्द बया कर रहा है क्या नाम है विया रियाजुत दीन कितनी भीड़े देखती रहिए डीबी भारती समचार नजर हर खबर पर